ममता जी ने कहा है कि जो बंगला देश में हो रहा है तो वो अपने दरवाजे खुले रखेंगी और किसी को भी बंगाल में आने देंगी बंगला देश के लोग हमाई गवाय करटाएंगे तो जरूर शरंद देंगे ममता जी आप वही हैं जो ने C.A. के बारे में कहा था कि हम किसी भी हिंदू, सिख, पार्सी या क्रिश्टन शर्णार्थी को जो हिंसा से पीड़ी ठोकर बंगाल में आएंगे उनको घुषने नहीं देंगी ममता जी ने C.A. का हमेशा विरोध किया है जबकि C.A. का कोई संबंध भारत के नागरिकों से बिलकुल नहीं था क्या हिंदू क्या मुस्लिम तो एक तरफ जो अलब संक्यक हिंदू या क्रिश्टन या सिख या पार्सी चाहे बंगला देश हो या पाकिस्तान हो अफगानिस्तान हो वहां अपने आस्था के करण विक्टिमाईज होते हैं पिलित होते हैं उनको इस्थान नहीं देंगी और आज कर रहे हैं कि जो भी आएगा उनको हम बसाएंगे इसका मतलब क्या है दूसरी बात बार-बार ममताज जी और अखिलेश यादव भी थे और रहुल गांधी यह संविधान संविधान की बात करते हैं संविधान में आपको या दिकार है क्या या दिकार भारत सरकार का है केंद सरकार का है आभी किंद में मंत्री रही है this power does not belong to the state government at all किसको नागरिक्ता देनी, किसको बसाना, किसको नहीं बसाना और ममता जी को मैं थोड़ा याद रहना चाहूंगा एक स्थार का वार हुआ था तो उस समय भी तद काली केम सरकार ने फैसला किया था कि क्योंकि स्थापित आये थे, उनको हम बसाएंगे, क्योंकि वाँ विक्टिमाईज हो रहे थे बंगलादेश का इंटर्नल मैटर है सेटल हो जाए, हम सभी इसका आगरह करेंगे हम इसमें नहीं पढ़ना है लेकिन एक मुख्य मंत्री सीधा घोषना करे इसका मतलब क्या है क्या भारत की एक्ता को तोड़ना चाहती है उनके यह भी स्वर निकले कि बंगाल का रिलेशन हिंदुस्तान के साथ अच्छा हो इसका क्या मतलब है ममता जी, I would like to ask you what do you mean by this जिस बंगाल ने रामकृष्ण परमहंस, विवेका अनंद रविन्ना टिगोर सुभाष्ण बोस ऐसे महान बंकिम्चंद चंटरपाध्या ऐसे लोगों को कि जन्नी है उन्हें देश में अलग जगा ही वह आप कहते हैं रिलेशन हम अच्छा करेंगे आपका ये वक्तवे भरसना योग यह है और बहुत ही गैर जिम्दारना है मनता जी इसका शुद्ध और शुद्ध लक्ष है जिस तरीके से बंगाल की डिमोग्राफी बदल रही है उसको जिस्टिफाई करने के लिए एक कारण ढूबना आपको मालूम है जब भरत अजाद हुआ था सिर्फ तीन जिले मुस्लिम बहुल थे अब बंगाल के नौ जिले मुस्लिम बहुल हो गए है लेटेस्ट टड़ी जो आई है इवन कलकत्ता का डेमोग्राफिक चेंज हो रहा है मैं स्वेम बंगाल कई बार मैंने दोरा किया है मैंने देखा है जिले जिले आजकल बंगादेशी घुसपैठियों से रोहंगियास से बरे हुए है कोई चिंता नहीं है देश के सुरक्षा की और याद होगा इनाईय की प्रोब में आया है कई आतंकवादी घटनाओं के जो मुख्य अभ्यूक्त या कॉंस्टेटर्स होते हैं उनको कहा सो अरक्षन मिलता है तो बंगाल में मिलता है आपके देखा होगा उनको गिरफ्तार करने में दिक्कत होई बहुत परिशानी मिलता है